दोस्तों, स्वागत है आपका dmarketing wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है how to find content by asking your audience। दोस्तों इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि हम ऑडियंस के थ्रू कंटेंट ideas कैसे ले सकते हैं। ठीक है गाइस, तो इससे पहले कि हम इस वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी से कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। ओके गाइस, तो इस वीडियो में हम कंप्लीटली बात करेंगे कि हम अपने ऑडियंस के थ्रू कंटेंट ideas कैसे ले सकते हैं। तो इससे पहले कि इस वीडियो को हम स्टार्ट करें, मैं आपको बता दूं कि अगर आपने इससे पहले के जो तीन वीडियोस है, जो कि हमारा आइडिएशन सिस्टम था और दूसरा जो वीडियोस थे कि हम एक आइडिएशन सिस्टम को किस तरीके से बिल्ड कर सकते हैं, वो एक प्रैक्टिकल वीडियो था। और उसके बाद जो तीसरा वीडियो हमारा आया था, जो कि हम अपने content marketing के लिए ट्रेंडिंग टॉपिक्स कहाँ से ढूंढें। ठीक है, ये तीनों टॉपिक आप समझ लें, उसके बाद इस वीडियो को देखें, क्योंकि ये ट्रेंडिंग टॉपिक के बाद का टॉपिक है। क्योंकि हम ट्रेंडिंग टॉपिक्स कैसे ढूंढें ये तो हमने पता लगा लिया, अब ऑडियंस के थ्रू कैसे टॉपिक ideas लें उस पर हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। तो ये पिछले जो तीन वीडियोज है ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल रहेंगे, तो अगर आपने नहीं देखा है तो एक बार उसे देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। ठीक है गाइस, तो अब ऑडियंस के थ्रू कंटेंट ideas लेना, तो यहाँ पर हमें सबसे इंपॉर्टेंट बात ये थी कि हमारे पास कुछ ऑडियंस होनी चाहिए। ठीक है, जब तक हमारे पास अगर ऑडियंस नहीं है तब तो हम ऑडियंस से कोई ideas ले भी नहीं सकते। तो अगर मान लो कि अगर आपका कोई यूट्यूब चैनल है या फिर फेसबुक पेज है, या फिर मान लो कि आपके वेबसाइट, आपके ब्लॉग में आपके सब्सक्राइबर्स है, यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइबर्स है, आपके सोशल मीडिया प्रोफाइल्स को लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है, फॉलो कर रखा है आपको अलग अलग जगह पे, Instagram पे, फेसबुक पे, तो यहाँ पर आपको इसका कहने का मतलब आपको यहाँ पर ऑडियंस ऑलरेडी आपने बिल्ड कर रखा है, तो आप उन ऑडियंस से पूछ सकते हो कि उनको अगला वीडियो या फिर अगला ब्लॉग पोस्ट कौन से टॉपिक पे चाहिए, तो आप उनसे ideas इस तरीके से ले सकते हो। ठीक है, ideas कैसे लेना है वो एक अलग बात है, लेकिन ये सबसे पहली नेसेसिटी है कि आपके पास ऑडियंस होनी चाहिए। ठीक है, तो ऑडियंस तक कैसे पहुंचना है ये तो पिछले वीडियोस में हमने देख लिया कि हमको कैसे आइडिएशन सिस्टम बिल्ड करना है और कैसे हमें ट्रेंडिंग टॉपिक्स का यूज करके वीडियोस बनाना है और उससे हम अपने फॉलोअर्स बढ़ा सकते हैं। और उसके बाद आता है ये कि हम ऑडियंस को किस तरीके से सवाल कर सकते हैं और ऑडियंस से किस तरीके से हम कंटेंट ideas ले सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम उसके टेक्निक्स को समझेंगे यहाँ पे थोड़ा तरीके से कि हम किस तरीके से ऑडियंस से ये पता कर सकते हैं। अब पहला जो प्रोसेस रहता है कि आप अपने जो ऑडियंस है उनसे आप पूछ सकते हो, आप उनसे सवाल कर सकते हो अपने कंटेंट के थ्रू ही। आप चाहो तो पूछ सकते हो कि अगर मान लो आज का मेरा जो वीडियो है ये खत्म होने पर मैं सभी ऑडियंस से अगर ये पूछूं कि अगला कौन से टॉपिक पर उनको वीडियो चाहिए, ठीक है, तो उसमें हो सकता है उस वीडियो के नीचे मुझे बहुत सारे कमेंट्स में आंसर मिल जाए कि मुझे हमको इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, या फिर कुछ लोग बोलेंगे इस टॉपिक पे चाहिए, तो मैं उन सारे टॉपिक्स को नोट डाउन कर सकता हूँ। हो सकता है 10 जनों ने भी अगर मुझे अलग अलग टॉपिक बता दिया तो उन 10 टॉपिक पर मैं वीडियो बनाते बनाते मेरे कम से कम एक महीने का कंटेंट तो पूरा हो जाएगा। ठीक है, तो ये एक तरीका हो सकता है। अगर इन केस मतलब अगर आप चाहते हो कि अपने हम वीडियो के स्टार्टिंग में तो हम ये चीज़ पूछ नहीं सकते क्योंकि हम किसी ना किसी टॉपिक को ऑलरेडी बात कर रहे होते हैं। ठीक है, तो हम शुरू में ये नहीं पूछते कि अगला वीडियो कौन सा चाहिए, पहले ये वीडियो तो कंप्लीट हो तो उसके बाद हम पूछ सकते हैं। हो सकता है काफी सारे लोग जो होते हैं वो वीडियो को एंड तक ना देखें, कोई लोग हो सकता है जो हमारे ब्लॉग पोस्ट को पढ़ते हैं लेकिन जहां तक उन्हें रिक्वायरमेंट हो वहां तक पढ़े और एंड तक ना पढ़े, ठीक है। तो एंड में जो हम सवाल करते हैं वो कभी ना कहीं ऐसा रहता है कि वो इतना ज्यादा इफेक्टिव नहीं रहता है, ठीक है। तो ऐसे में हम क्या कर सकते हैं वो है कि हम गूगल फॉर्म्स का यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम गूगल फॉर्म्स का यूज करके हम अपने ऑडियंस से सवाल कर सकते हैं कि वो लोग उस फॉर्म को फिल करें और उस फॉर्म को जब वो फिल करें उसके अंदर उनसे ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जिस तरीके से उनको आगे वो हमें ideas दे, इस तरीके से हम उनसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और इस फॉर्म को भरने के बाद उनको कोई एक फ्री भी हम प्रोवाइड करवा सकते हैं। फ्री भी मतलब ये होता है कि हम उन्हें कोई ट्यूटोरियल वीडियोस हम उनको उसका लिंक हम उन्हें दे सकते हैं, या फिर मान लो कि हमें कोई PDF के थ्रू कोई ट्यूटोरियल हम उनको दे सकते हैं, या फिर किसी तरीके से स्टॉक इमेजेस हम उनको प्रोवाइड करवा सकते हैं, अलग अलग टॉपिक्स को स्टॉक इमेजेस प्रोवाइड करवा सकते हैं हमारे पास है। तो इस तरीके से हमारे कोई कोर्स हो, ट्यूटोरियल्स हो, हमारे PDFs हो, हमारे बुक्स हो, ई बुक्स वगैरह हो, तो वो हम उन्हें प्रोवाइड करवा सकते हैं, जिससे उनको भी कुछ वैल्यू प्रोवाइड होगी और साथ में हमें भी अगले कंटेंट के लिए टॉपिक मिल जाएगा, ठीक है। तो ये एक ऑप्शन हो सकता है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि अगर हम कुछ फ्री भी प्रोवाइड करवाते हैं तब तो काफी सारे लोग इस फॉर्म को फिल कर देते हैं, लेकिन क्या होता है अगर हम कोई फ्री भी प्रोवाइड करवाते ही नहीं है तो ऐसे में लोग ना इतने बड़े फॉर्म्स नहीं भरते हैं, ठीक है। तो हमारे पास उसका भी एक ऑल्टरनेट ऑप्शन होना चाहिए कि यार नहीं, अगर फॉर्म नहीं भरते, फॉर्म में क्या होता है बहुत लंबा चौड़ा होता है फॉर्म, ठीक है। तो हो सकता है 4 या 5 ब्लैंक्स हो जिसको उन्हें फिल करना हो, तो 4-5 ब्लैंक्स यार आज के डेट में कोई फिल करता नहीं है। पहले के टाइम पे वो अलग बात थी कि पहले के टाइम लोग फिल कर देते थे उन्हें अगर कोई फ्री भी चाहिए होता है, लेकिन आज के टाइम में लोगों को फ्री में भी कुछ मिल रहा होगा ना तब भी लोग इतनी मेहनत भी नहीं करेंगे आज के डेट में कि वो 3-4 ब्लैंक बॉक्सेस को फिल करें और फिर सबमिट बटन दबाए, कौन करेगा यार। तो ऐसे में क्या होता है कि आज की डेट में हमें उन्हें सिंपल क्वेश्चन पूछे होंगे जो कि शुरू होते ही खत्म हो जाए, ठीक है। या तो हम उसके लिए हमारे पास ऑप्शंस होते हैं, दो ऑप्शंस होते हैं, या तो हम उनसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे कि अगर मान लो जैसे मेरा टॉपिक चलता है कि हैंडीक्राफ्ट्स, मैं हैंडीक्राफ्ट सेल करता हूँ, मेरा जो पूरा कंटेंट रहेगा वो हैंडीक्राफ्ट्स के ऊपर रहेगा, ठीक है। तो मैं उनसे एक सवाल पूछ सकता हूँ कि आपको सबसे ज्यादा डिफिकल्टी अपने होम डेकोर करने में कहाँ आती है, ठीक है। तो where do you face problems in decorating your home, ये क्वेश्चन उनसे हो सकता है। तो अब इसका आंसर जो लोग देंगे आपको, तो उसमें हो सकता है कुछ लोग बोलेंगे कि यार मुझे ड्राइंग रूम को डेकोरेट करने में दिक्कत आती है, कुछ लोग बोलते हैं बेडरूम को, कुछ लोग बोलते हैं कि हमारे हॉल को, किचन को, मतलब अलग अलग जगहों को उनको डेकोरेट करने में, किसी को अपने गार्डन को डेकोरेट करना होता है, किसी होटल वालों को अपने लॉबी को डेकोरेट करना होता है, मतलब बहुत सारे ऐसे एरियाज होते हैं जिनको डेकोरेट करना होता है। अब अलग अलग लोग अपनी अपनी प्रॉब्लम्स बताएंगे और उन सभी के प्रॉब्लम से कोई ना कोई सोल्यूशन तो होता ही है, ठीक है। अगर मान लो 10 जनों ने भी मुझे अपनी प्रॉब्लम बता दी तो मेरे पास अगले 10 वीडियो का कंटेंट मुझे मिल जाता है कि मैं उन 10 प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन बताते हुए अपना एक एक कंटेंट जनरेट कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये एक सवाल हो गया, ठीक है। अब दूसरा ऑप्शन होता है हमारे पास कि हम पोल्स डालें, ठीक है। हम पोल डाल सकते हैं, हम चाहे तो Facebook पे पोल डाल सकते हैं, यूट्यूब के कम्युनिटी टैब पे हम पोल्स डाल सकते हैं, ठीक है। हम अपने ब्लॉग पे पोल्स डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे ऑप्शंस होते हैं कि हम अपने ब्लॉग में पोल डालें। तो इन सब में क्या होता है कि लोगों को एक हम क्वेश्चन पूछते हैं, अगर मान लो कि लोगों को टाइप करने में प्रॉब्लम हो रही है तो वो लोग क्या करेंगे, उस पोल में कहीं ना कहीं अब 3-4 पोल का ऑप्शन हम देंगे तो उनमें से जो भी उनका एक्चुअल में उनके आंसर होगा उस पर वो टिक कर देंगे, ठीक है। तो उस पोल के थ्रू हम लोगों से ideas ले सकते हैं, हम उनको सर्वेस करवा सकते हैं। अब सर्वे कभी कभी क्या है कि 1 स्टेप होता है, 2 स्टेप होता है, 3 स्टेप 4 स्टेप होता है, कुछ कुछ सर्वे तो 25-25 पेज के भी होते हैं, ठीक है। इतना लंबे सर्वे तो कोई नहीं करने वाला है जब तक कि वो सर्वे कंप्लीट होने के बाद उनको कुछ बहुत बड़ा गिफ्ट ना मिल जाए, ठीक है, तब तक वो सर्वे को कभी कोई कंप्लीट नहीं करता है। तो ऐसे में 25-30 पेज के सर्वे की जगह हम 2 या 3 पेज में उस सर्वे को खत्म कर सकते हैं। तो सर्वे से एक बहुत अच्छे ऑप्शन रहते हैं कि हम अपने ऑडियंस से वो ऑडियंस को सर्वे दें और वो सर्वे को जब वो फिल करें तब हमें उनके उसके थ्रू उनको ideas मिल जाए हमें, ठीक है। और इसके थ्रू हम अपने ईमेल लिस्ट भी जनरेट कर सकते हो सर्वे के थ्रू, तो हमारे आगे और मार्केटिंग में काम आएगी। तो वो ईमेल्स भी हम उनसे ले सकते हैं और उस सर्वे से छोटा मोटा क्वेश्चन उनसे पूछ सकते हैं जिसका आंसर वो एक वर्ड में दे पाए। ऐसा नहीं कि उसके आंसर में उनको कोई 300-400 वर्ड का ब्लैंक फॉर्म भरना पड़ रहा हो, तो ये बहुत डिफिकल्ट काम होता है किसी के लिए भी, तो लोग इंटरेस्टेड नहीं होते इतना लंबा। 1-2 वर्ड में अगर आंसर वो दे सकते हो, ऐसे क्वेश्चन ही हमें उनसे पूछना चाहिए हमेशा। तो सर्वे से एक अच्छा ऑप्शन रहता है, पोलिंग एक अच्छा ऑप्शन रहता है, डायरेक्ट क्वेश्चन जो क्वेश्चन शुरू होते ही खत्म हो जाए ऐसे क्वेश्चन पूछना बहुत ईजी रहता है। तो मतलब पूछना नहीं, एक्चुअली उसका जवाब देना हमारे ऑडियंस के लिए काफी ईजी रहता है। तो ऐसे में जो ऑडियंस होती है वो इंटरेक्ट करती है और इंटरेक्ट करने के थ्रू हमको भी अलग अलग टॉपिक्स मिल जाते हैं। अपने content marketing का पूरा जो हमारा प्रोजेक्ट रहता है कि हमें मतलब एक साल में या एक महीने में इतना कंटेंट अपलोड करना है, और मान लो कि हमें पता नहीं है कि हमारे ऑडियंस को क्या चाहिए, तो डायरेक्ट ऑडियंस से पूछ लो, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन रहता है जिससे हमें ideas भी मिल जाते हैं और हम रेलिवेंट टॉपिक पे वीडियो भी बना पाते हैं, क्योंकि हमें पहले से पता है कि ऑडियंस को क्या चाहिए। तो सिंपल सी बात है ना कि अगर हम उस टॉपिक पे वीडियो डालेंगे तो ऑडियंस देखेगी, ठीक है। तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन रहता है कि ऑडियंस से हम पूछ लें। तो ये सारे तरीके होते हैं, आपको भी ये तरीका अपनाना चाहिए अगर आपके पास ऑडियंस है तो। अगर ऑडियंस नहीं है तो पिछले 3 वीडियोस को आप अच्छे तरीके से देख सकते हैं, इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड करवा दूंगा। वहां जाके आप जब उन तीनों टॉप वीडियोस को देख लो तो आपको समझ में आ जाएगा किस तरीके से अपना जो शुरुआती जो ऑडियंस है उसको कैसे बिल्ड करना होता है, ठीक है। और उसके बाद भी हमें वो पिछले 3 टॉपिक्स जो उस पर काम करना है, क्योंकि ऑडियंस से पूछने वाला जो टेक्निक है वो इफेक्टिव जरूर होता है, लेकिन उससे आप बहुत ज्यादा कंटेंट जनरेट नहीं कर सकते, क्योंकि हर ऑडियंस आपको रिप्लाई दे ये जरूरी नहीं है, और हो सकता है काफी सारे ऑडियंस को सेम कंटेंट भी चाहिए हो, है ना। जरूरी नहीं है कि सबको अलग अलग। वैसे जैसे कि मैंने आपको कहा कि अगर 10 जने भी कमेंट करते हैं तो 10 अलग टॉपिक मिल जाए, हो सकता है 10 में से 5 जने एक ही टॉपिक पे वीडियो मांग ले, ठीक है, हो सकता है। तो ऐसे में मतलब हमको हर तरीके से काम करना चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, पिछला वीडियो जो मैंने ट्रेंडिंग टॉपिक्स पे कैसे मतलब अपने ट्रेंडिंग टॉपिक्स कैसे निकालना होता है अलग अलग प्लेटफॉर्म्स के लिए, अगर ब्लॉग हो तो ब्लॉग के लिए, यूट्यूब है तो यूट्यूब के लिए कैसे निकालना होता है, इन सब चीज़ों पे मैंने एक वीडियो पूरा बनाया था, वो वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए, क्योंकि content marketing में सबसे ज़्यादा हेल्प आपको वही वीडियो करने वाला है।
ठीक है गाइस, और अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि content marketing का ये जो हमारा कोर्स रहने वाला है वो काफी लंबे टाइम तक चलेगा, ठीक है। तो आपको बहुत कुछ इसमें सीखने को मिलेगा, ठीक है। और अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि इससे मुझे आगे और वीडियोस बनाने की मोटिवेशन मिलती है, ठीक है गाइस। कोई भी डाउट हो, कोई भी नेक्स्ट वीडियो आपको चाहिए, जैसा कि मैंने कहा कि हमारा आस्क टू ऑडियंस, तो मैं आप ऑडियंस से पूछ रहा हूँ, अगर आपको कोई भी टॉपिक पे आपको नेक्स्ट वीडियो चाहिए तो आप मुझसे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, आप मेरे लेटेस्ट कम्युनिटी पोस्ट पे आप वो टॉपिक डाल सकते हैं और उस टॉपिक पे आपको वीडियो मिल जाएगा, ठीक है गाइस। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो को पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। तो आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।